हेलो स्टूडेंट्स, मैं CA Manoj Gupta Mittal commerce classes से। Mittal Commerce Classes जो कि जाना जाता है पूरे नॉर्थ इंडिया में हाईएस्ट सिलेक्शंस के लिए। आइए आज हम आज हम सीए फाउंडेशन का पेपर नंबर वन अकाउंटिंग का past exam analysis, ABC analysis और श्योर सक्सेस स्ट्रेटेजी पे बात करने वाले हैं। आइए चलते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं पास्ट एग्जाम एनालिसिस। देखिए पास्ट एग्जाम एनालिसिस क्या होता है। पास्ट एग्जाम एनालिसिस जिसमें कि हम पिछले exams में जो पेपर आया है उसमें कौन से चैप्टर से कितने मार्क्स के क्वेश्चन पूछे गए हैं ये हम पता करते हैं। आईसीएआई कभी भी आपको वेटेज प्रिंट करके नहीं देता है कि इस चैप्टर से इतने मार्क्स के क्वेश्चन आने वाले हैं। तो हमें पास्ट एग्जाम एनालिसिस करके पता करना होता है कि कौन से चैप्टर का वेटेज कितना है, कौन से चैप्टर से कितने मार्क्स के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाएंगे। ठीक है, तो सबसे पहले हम चल रहे हैं पास्ट एग्जाम एनालिसिस के लिए। तो यहाँ पर देखते हैं हम एक सीट बनी हुई है ये, ठीक है, ये जो सीट है ये आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे अवेलेबल हो जाएगी। हमारे टेलीग्राम चैनल से आप ले सकते हैं। हमारे टेलीग्राम चैनल है Mittal Commerce Classes के नाम से, और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी उसका लिंक दिया हुआ है, आप वहां से भी जाकर टेलीग्राम चैनल पे ये फाइल ले सकते हैं। देखिए अब हम देखते हैं यहाँ पर सबसे पहले यहाँ पर अटेम्प्ट्स हम देख रहे हैं, नो अटेम्प्ट लिखे हुए हैं। मई 2018 से लेकर जून 22 तक टोटल नाइन exams हुए हैं। नाइन exams का हम एनालिसिस करने वाले हैं। लास्ट वाले जो छह हैं उनको ग्रीन किया हुआ है, शुरू वाले जो तीन है उनको ग्रीन नहीं किया हुआ है। लास्ट वाले छह का हम एवरेज करने वाले हैं। ऐसा हम क्यों कर रहे हैं ये सीट के लास्ट में जाएंगे जब हम आपको बता देंगे, क्योंकि लास्ट में आपको क्लियर हो जाएगा कि क्यों ऐसा हमने किया है। तो अब हम चलते हैं यहाँ पर और एनालिसिस स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे हम देखते हैं सबसे पहले चैप्टर नंबर वन। देखिए सबसे पहले चैप्टर नंबर वन है, इस चैप्टर नंबर वन का यूनिट वन है। तो यूनिट वन से दो बार क्वेश्चन पूछा गया है, फोर मार्क्स और फोर मार्क्स। नवंबर 18 में फोर मार्क्स का आया, दिसंबर 20 में फोर मार्क्स का आया। ठीक है, दो बार क्वेश्चन आया फोर फोर मार्क्स का। तो यहां पर हम देख रहे हैं लास्ट के छह का टोटल करके, छह अटेम्प्ट का टोटल करके चार आ रहा है, उसको हम यदि सिक्स से डिवाइड करते हैं तो लगभग वन आएगा। राउंड ऑफ तो हम करके चलते हैं, पॉइंट्स में नहीं लिख रहे हैं। ठीक है, तो यहां पर ये हमने देखा लास्ट के छह अटेम्प्ट में चार नंबर का क्वेश्चन आया है दिसंबर 2020 में। चलिए इसके बाद में हम देखते हैं यूनिट नंबर टू। जो हमारी यूनिट नंबर टू है उस यूनिट नंबर टू में फोर मार्क्स का पूछा गया जून 19 में, फिर टू मार्क्स का, फिर फाइव मार्क्स का, फिर फोर मार्क्स का। ऐसे टोटल नौ अटेम्प्ट में से चार बार एग्जाम में क्वेश्चन आया है। और एवरेज हम करते हैं तो लास्ट के छह अटेम्प्ट्स का ही हम एवरेज कर रहे हैं, तो लास्ट के छह अटेम्प्ट का हम एवरेज करते हैं तो टू मार्क्स का एवरेज आता है। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं हम। ऐसे यूनिट थ्री है, यूनिट थ्री हम देखेंगे तो यूनिट थ्री में से तीन बार पूछा गया एग्जाम में और एवरेज टू मार्क्स का आ रहा है। यूनिट फोर है, उसमें लगभग हर बार पूछा गया, लगभग नहीं हर बार ही पूछा जा रहा है, आप देखिए। और इसका जो एवरेज आ रहा है वो थ्री मार्क्स का एवरेज है, ज्यादातर टू मार्क्स का आया है, कभी कभी फोर मार्क्स का आया है। तो इस तरीके से एवरेज थ्री मार्क्स का हमने इसको लिया है। इसके बाद हम चलते हैं जो यूनिट फोर है, इसका नाम है capital and revenue expenditure and receipts. तो ये चैप्टर हम लोग देखें कि ये आता ही है हर बार, इसका एक क्वेश्चन आ ही रहा है। चलिए दो दो नंबर के जो क्वेश्चन आते हैं उसमें इसका क्वेश्चन आता है। यदि एक क्वेश्चन आ जाता है तो टू मार्क्स का हो गया और दो दो नंबर के दो क्वेश्चन आ जाते हैं तो फोर मार्क्स का हो गया। इस तरीके से हमें ये देखने को मिल रहा है। तो ये स्टार्टिंग क्वेश्चंस में जो पहला क्वेश्चन आता है इसमें टू टू मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, वहां पर ये आने वाला है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम। Contingent asset and contingent liability unit number five है, इससे तीन बार पूछा गया है। ठीक है, और एवरेज एक नंबर आ रहा है। इसके बाद हम चलते हैं यूनिट नंबर सिक्स है, इससे क्वेश्चन नहीं आ रहा है। यूनिट नंबर सेवन से क्वेश्चन नहीं आ रहा है। यूनिट नंबर एट से केवल एक बार टू मार्क्स का पूछा गया है, इससे भी क्वेश्चन नहीं आ रहा है। यूनिट नंबर नाइन से भी क्वेश्चन नहीं आ रहा है। तो ये हम बिल्कुल क्लियर देख पा रहे हैं कि यहाँ से हमें मार्क्स मिलने वाले नहीं है, यहाँ से आईसीआई क्वेश्चन नहीं पूछ रहा है। इसके बाद हमारा चैप्टर नंबर टू है, उसका यूनिट वन से क्वेश्चन नहीं आ रहा है। यूनिट टू है जो लेजर के नाम से है, उसमें से दो बार क्वेश्चन पूछा गया है, एवरेज आ रहा है वन, एक नंबर का एवरेज आ रहा है। इसके बाद हम चलते हैं unit number three trial balance है, उसे तीन बार क्वेश्चन आया है, एवरेज टू मार्क्स का आ रहा है। इसके बाद यूनिट नंबर फोर है, उसमें हम देखते हैं यहाँ पर तीन बार क्वेश्चन पूछा गया है, four marks, two marks and ten marks, तो टोटल मतलब एवरेज हम करते हैं थ्री मार्क्स का एवरेज आ रहा है। इसके बाद हम चलते हैं कैश बुक नाम से जो यूनिट फाइव है हमारी, उसमें तीन बार क्वेश्चन पूछा गया है, टू, टू एंड फाइव और एवरेज आ रहा है टू मार्क्स का। इसके बाद हम चलते हैं देखिए रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर, देखिए आप देख पा रहे हैं वेटेज ऑफ मार्क्स कितना बढ़ गया है। Weightage of marks rectification of errors का weightage of marks average seven marks आ रहा है। सोलह नंबर का आया था एक बार तो, उसके बाद में दस नंबर, छह नंबर, दस नंबर, सात नंबर, दस नंबर, दस नंबर, पांच नंबर, दो नंबर, हर बार क्वेश्चन आ रहा है और एवरेज भी सेवन मार्क्स का है, इसलिए इंपॉर्टेंट चैप्टर है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद चलते हैं chapter number three B R S. B R S का भी एवरेज सेवन मार्क्स का है और हर बार क्वेश्चन आ रहा है, इंपॉर्टेंट चैप्टर है, हर बार क्वेश्चन आ रहा है इसमें से। चलिए आगे बढ़ते हैं। इन्वेंट्री चैप्टर नंबर फोर है, इसमें स्टार्टिंग के दो अटेम्प्ट में नहीं आया, उसके बाद हर बार क्वेश्चन आ रहा है और एवरेज सिक्स मार्क्स का है। इसके बाद हम चलते हैं अकाउंटिंग फॉर डेप्रिसिएशन। डेप्रिसिएशन जो है उसमें हम देख रहे हैं यहाँ पर स्टार्टिंग फर्स्ट एक अटेम्प्ट में नहीं पूछा गया, उसके बाद हर बार कंटिन्यू क्वेश्चन आ रहा है, एवरेज सिक्स मार्क्स का वेटेज है। इसके बाद में हम चलते हैं आगे, तो ये चैप्टर नंबर सिक्स है हमारा, चैप्टर नंबर सिक्स है। चैप्टर नंबर सिक्स में यूनिट वन जो है बिल्स ऑफ एक्सचेंज वाला जो चैप्टर है हमारा, उसमें हम देखेंगे तो नौ में से चार बार पूछा गया है और एवरेज फोर मार्क्स का है, ठीक है। नौ अटेम्प्ट में चार बार पूछा गया है। उसके बाद यूनिट टू है sale of goods on approval basis, तो अप्रूवल वाला सेल्स ऑन अप्रूवल वाला है, इसमें क्वेश्चन आ रहा है नौ में से छह बार क्वेश्चन पूछा गया है, एवरेज फोर मार्क्स आ रहा है। इसके बाद हम चलते हैं, देखिए chapter number three consignment, unit number three है कंसाइनमेंट। कंसाइनमेंट का एवरेज आप देखिए नाइन मार्क्स का एवरेज है, काफी इंपॉर्टेंट चैप्टर है और कंटिन्यू हर बार इसमें से क्वेश्चन पूछा जा रहा है। इसके बाद चलते हैं एवरेज ड्यू डेट, बहुत आसान सा चैप्टर है, हर बार इसमें से क्वेश्चन आ रहा है। फाइव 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 मार्क्स का आ रहा था, इस बार दो मार्क्स का है, बाकी हर बार फाइव मार्क्स का आ रहा था। इसके बाद चलते हैं हम अकाउंट करंट, या तो हम चलते हैं अकाउंट करंट। तो अकाउंट करंट जो है इसमें देखेंगे हम हर बार क्वेश्चन आ रहा है, एक बार नहीं आया था, ठीक है। बाकी नो अटेम्प्ट में से आठ बार क्वेश्चन पूछा गया है, तो लगभग हर बार आ रहा है क्वेश्चन। एवरेज फाइव मार्क्स का वेटेज है इसको। इसके बाद चलते हैं हम चैप्टर नंबर सेवन जो है हमारा, उसमें चलते हैं financial final accounts of non manufacturing entities. Non manufacturing entities के फाइनल अकाउंट्स हैं और मैन्युफैक्चरिंग एंटिटीज के इसके नेक्स्ट में। तो ये नॉन मैन्युफैक्चरिंग जो है उनका आप देखेंगे तो नौ में से सात बार पूछा गया है, एवरेज फाइव मार्क्स है। और यहां पर मैन्युफैक्चरिंग एंटिटीज का पूछेंगे आप, यदि मैन्युफैक्चरिंग, हाँ जी, मैन्युफैक्चरिंग एंटिटीज का देखेंगे आप तो मैन्युफैक्चरिंग एंटिटीज में आप देखेंगे स्टार्टिंग में थ्री अटेम्प्ट में नहीं आया, बीच में दो अटेम्प्ट, मतलब टोटल पांच बार नहीं आया, चार बार आया है, नौ में से चार बार आया। इसका एवरेज वेटेज जो है एट मार्क्स का है। इस बार देखेंगे आप जून ट्वेंटी टू में ट्वेंटी मार्क्स का क्वेश्चन आया इसमें से। इंपॉर्टेंट चैप्टर है, आसान भी है। आगे चलते हैं हम chapter number eight. Chapter number eight है हमारा पार्टनरशिप अकाउंट्स। पार्टनरशिप में जो इंट्रोडक्शन है उसका नौ में से पांच बार पूछा गया, एवरेज टू मार्क्स है। फिर गुडविल का ट्रीटमेंट है, तो अकेला मतलब इंडिविजुअल क्वेश्चन फॉर गुडविल तो एक ही अभी इसी बार आया है जून ट्वेंटी टू में, तो ये फाइव मार्क्स का है। इसके बाद में एडमिशन जो है पार्टनर्स का, उसका नौ में से चार बार पूछा गया है, नौ में से तीन बार पूछा गया है, एवरेज टू मार्क्स आ रहा है। इसके बाद चलते हैं रिटायरमेंट ऑफ पार्टनर, तो रिटायरमेंट का क्वेश्चन नौ में से चार बार पूछा गया है, एवरेज फोर मार्क्स आ रहा है। इसके बाद डेथ ऑफ पार्टनर, देखिए डेथ ऑफ पार्टनर में क्वेश्चन जो है चार बार पूछा गया नौ में से और एवरेज फाइव मार्क्स आ रहा है। इसके बाद हम चलते हैं चैप्टर नंबर नाइन जो है एनपीओ। देखिए इंपॉर्टेंट चैप्टर आप देख पा रहे हैं, ट्वेल्व जीरो मार्क्स, फिर ट्वेल्व, मतलब एक ही बार नहीं आया, बाकी हर बार आ रहा है, नौ में से आठ बार आया है। और आप देख रहे हैं यहाँ पर वेटेज एवरेज कितना जा रहा है, ट्वेल्व मार्क्स, मतलब लगभग दस नंबर का क्वेश्चन तो हर बार आ ही रहा है। बढ़िया वेटेज है, अच्छा चैप्टर है, दस नंबर का क्वेश्चन आएगा ही, ये सब मान के चले आप। इसके बाद चलते हैं हम chapter number ten company accounts unit one. Unit one से क्वेश्चन नहीं आता, केवल एक बार दो मार्क्स दो नंबर का क्वेश्चन आया था, इसके अलावा क्वेश्चन नहीं आता इसमें से।
इसके बाद हम चलते हैं इशू एंड फॉरफीचर। देखिए बहुत आसान है, बहुत ही आसान चैप्टर है और इसमें से कितना वेटेज है, मतलब 16 नंबर का एवरेज आ रहा है, बहुत ही बढ़िया, इतना आसान चैप्टर है और मार्क्स का वेटेज भी बहुत है। ए कैटेगरी में हम इसे रखते हैं हमेशा एबीसी एनालिसिस में, आगे बताएंगे। इशू ऑफ डिबेंचर तो बहुत आसान होता है, जैसे इशू ऑफ शेयर है उसी तरीके का इशू ऑफ डिबेंचर होता है, थोड़ा बहुत एक एक आध चेंज होता है। तो इसमें से क्वेश्चन आया है, चार बार आया है नौ में से और एक नंबर का एवरेज आ रहा है। अब आप देख रहे हैं यहाँ पे टोटल, तो यहाँ पर जो टोटल आ रहा है पहले तीन अटेम्प्ट में टोटल 103, 108, 98 आ रहा है, ठीक है। और ये कुछ चैप्टर्स हटा दिए गए थे, रेशियो एनालिसिस, जॉइंट वेंचर, रॉयल्टी वगैरह हटा दिए गए थे, इनसे इतने 22, 17 और 27 का आया था। तो जो हटा दिए गए हमारे सिलेबस में एप्लीकेबल नहीं है, तो उनका यूज नहीं है, इसलिए फिर हमने, आप नीचे जब देखेंगे तो टोटल 125 आ रहा है, नीचे जब आप देखेंगे तो टोटल 125 आ रहा है। तो यहाँ पर इसलिए हमने इन तीन, जो शुरू के तीन अटेम्प्ट थे उनको एवरेज करने में हमने नहीं लिया था। तो अभी आपको पता चल गया कि जो हमने छह अटेम्प्ट है उन्हीं को क्यों लिया था एवरेज करने में, बिकॉज कि शुरू के तीन अटेम्प्ट में से कुछ सिलेबस हट गया था, ठीक है, तो इसलिए हमने उसको एवरेजिंग में नहीं लिया है, उसको हटा दिया है। अब यहाँ पे लास्ट में देखेंगे तो सबका टोटल 125 हो गया। पेपर 125 मार्क्स का आता है, उसमें से आपको 100 मार्क्स का अटेम्प्ट करना होता है, इस तरीके से आपको ऑप्शन मिलता है। चलिए, तो ये हमारा पास्ट एग्जाम एनालिसिस था जो हमने कंप्लीट करा। अब हम चलेंगे एबीसी एनालिसिस पे। चलिए एबीसी एनालिसिस पे चलते हैं। देखिए एबीसी एनालिसिस क्या होता है पहले ये समझ लेते हैं। देखिए एबीसी एनालिसिस में हम क्या करते हैं, चैप्टर्स को तीन कैटेगरी में डिवाइड करते हैं, A category, B category, C category. A category में हम उन चैप्टर्स को रखते हैं जो कि आसान होते हैं, स्कोरिंग होते हैं, बढ़िया से अच्छे से आप पढ़ पाते हैं और अच्छे मार्क्स स्कोर कर पाते हैं, मतलब कम एफर्ट्स में ज्यादा मार्क्स। दूसरा होता है बी कैटेगरी, जिसमें क्या होता है कि एवरेज सा चैप्टर होता है, एवरेज से मार्क्स होते हैं, मतलब जितना मेहनत कर रहे हैं लगभग उतने मार्क्स आपको मिल रहे हैं। और सी कैटेगरी होती है जितना मेहनत कर रहे हैं उससे कम मार्क्स मिल रहे हैं, मतलब चैप्टर टफ है, उसका वेटेज ऑफ मार्क्स कम है। तो इस तरीके के चैप्टर्स को हम सी कैटेगरी में डाल देते हैं, कैटेगराइजेशन कर दिया जाता है। चलिए, तो कैटेगरीज क्यों जरूरी है, क्या यूज है, कैसे हम इससे श्योर सक्सेस स्ट्रेटेजी बनाएंगे, उस पर बात करेंगे। पहले हम एबीसी एनालिसिस समझ ले रहे हैं। चलिए देखिए यहाँ पर जो पेपर वन है, सबसे पहले तो हम ये देखेंगे कि अभी हम एबीसी एनालिसिस करने जा रहे हैं दिसंबर 22 अटेम्प्ट के लिए, जो एग्जाम अभी दिसंबर 22 में होने वाला है उसके लिए। लेकिन पहले हम ये देखें कि क्या एक्यूरेसी है, एक्यूरेसी का लेवल क्या है। देखिए एक्यूरेसी का लेवल क्या है, एक्यूरेसी का लेवल ये है कि यहां पर जो जून 22 के लिए एबीसी एनालिसिस दिया गया था, जून 22 के लिए एबीसी एनालिसिस जो कि अपडेट किया गया था हमारे टेलीग्राम चैनल पर, ठीक है, ये फाइल नंबर है और ये डेट है 31 जनवरी 22 को डाला गया था। तो आप जाएंगे 31 जनवरी को टेलीग्राम चैनल पे और जाके देख सकते हैं। तो ये नंबर का फाइल आपको 871 नंबर का फाइल से क्लियर हो जाएगा कि क्या एनालिसिस डाला गया था। वहां पे आप देखेंगे हमने ए कैटेगरी में 65 मार्क्स के चैप्टर डाले थे, ए कैटेगरी में 65 मार्क्स के चैप्टर डाले थे। एग्जाम में उनमें से 63 मार्क्स के क्वेश्चन आए।
ठीक है। और बी कैटेगरी में हमने 45 मार्क्स के चैप्टर डाले थे और एग्जाम में 45 मार्क्स के ही एग्जैक्ट 45 मार्क्स का। तो आप देखिए कितना सटीक एनालिसिस है, बिल्कुल सटीक एनालिसिस जा रहा है, मतलब आप इस पे पूरा विश्वास कर सकते हैं, क्योंकि पहले तो हम पास्ट एग्जाम एनालिसिस करके और फिर इन शीट्स को तैयार करते हैं एक्सपीरियंस के बेसिस पर। तो आप देख रहे हैं यहाँ पर कैटेगरी वाइज जो आप देख रहे हैं ए प्लस बी कैटेगरी का 110 नंबर का हमने बनाया था कि लगभग 110 नंबर का आएगा, तो एग्जाम में 108 नंबर का आया। 108 नंबर पूरे हिंदुस्तान में जितने भी एबीसी एनालिसिस हुए हैं ये हाईएस्ट है। आप देखेंगे एबीसी एनालिसिस 90 से ऊपर, एक कोई 85, 80, 85, 90, 90 से ऊपर किसी का भी नहीं जा रहा है। अपना एनालिसिस जो यहाँ पर करा गया था वो 108 मार्क्स पे जाकर फॉल करा है। इस द ये मान के चलिए एक्यूरेसी बिल्कुल हाईएस्ट एक्यूरेसी है और 100 प्लस मार्क्स का पेपर ए और बी कैटेगरी में से आ रहा है, 100 नंबर से ज्यादा का पेपर ए और बी कैटेगरी में से आ रहा है। तो ये बहुत ही बढ़िया बात है कि एनालिसिस जो है, जो फैकल्टीज का एक्सपीरियंस है और सब लोग का पूरा टीम का जो एक्सपीरियंस है वो काम आ रहा है और बिल्कुल सटीक एनालिसिस जा रहा है। तो देखिए यहाँ पर 108 नंबर का एग्जाम में आया है और सी कैटेगरी में से 15 मार्क्स का हमने रखा था, 17 मार्क्स का आया था। तो इस तरीके से ये एक्यूरेसी शो हो रही है कि जो एनालिसिस किया जा रहा है वो बिल्कुल लॉजिकल है, बेस है वो उसका प्रॉपर तरीके से ये एनालिसिस बनाया जा रहा है। देखिए अब हम चलते हैं एबीसी एनालिसिस स्टार्ट होता है। सबसे पहले ए कैटेगरी के चैप्टर्स हम देखते हैं। ए कैटेगरी के चैप्टर्स मैं पहले भी बता चुका हूं, ये फाइल कहाँ मिलेगी, हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी। टेलीग्राम चैनल पे फाइल डाल दी गई है, वहां से आप ले सकते हैं। चलिए, और टेलीग्राम चैनल का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और टेलीग्राम चैनल का लिंक वहां से भी ले सकते हैं और डायरेक्ट भी आप Mittal Commerce Classes के नाम से सर्च करके भी ज्वाइन कर सकते हैं। देखिए कैटेगरी ए है, यहाँ पर कैटेगरी ए में हमने चैप्टर 10 कंपनी अकाउंट्स, आपका फेवरेट चैप्टर, जनरली सभी बच्चों का फेवरेट चैप्टर होता है, बहुत आसान होता है। तो ये चैप्टर से देखिए 16 नंबर का एवरेज है और बहुत ही मतलब आसान चैप्टर है, 16 मार्क्स का वेटेज है, बहुत आसानी से आप ये 16 नंबर ले सकते हैं। इसलिए कैटेगरी ए में भी ऊपर ही ऊपर इसको डाला गया है। जो ये सीक्वेंस यहाँ पे बताया गया इसी सीक्वेंस से आपको अपनी पढ़ाई करनी है। ये मोस्ट बेनिफिशियल सीक्वेंस है। ये क्यों बेनिफिशियल है बताएंगे, अभी चर्चा करेंगे। देखिए यहाँ 16 नंबर का एवरेज है, हर बार क्वेश्चन आ रहा है 9 आउट ऑफ 9, 9 में से 9 बार हर बार क्वेश्चन आ रहा है। 16 नंबर का एवरेज आ रहा है, मतलब ये चैप्टर छोड़ना ही नहीं है, आपको पढ़ के जाना है बढ़िया से। Issue of debenture more और लेस इशू ऑफ शेयर जैसा ही होता है, थोड़ा सा करेक्शन होता है, एक नंबर वो भी आप ले सकते हैं। तो इस तरीके से यहाँ पर 16 और एक 17 नंबर हमारे हो गए हैं। बीआरएस देखिए आसान चैप्टर है, बैंक रिकॉन्सिलेशन स्टेटमेंट हर बार पूछा जा रहा है, 9 आउट ऑफ 9 और 7 मार्क्स का एवरेज है। इसके बाद हम चलते हैं प्रिपरेशन ऑफ फाइनल अकाउंट्स और सोल प्रोपराइटर। तो सोल प्रोपराइटर के फाइनल अकाउंट्स में नॉन मैन्युफैक्चरिंग का 5 मार्क्स का है। तो फाइनल अकाउंट्स हम करते आ रहे हैं, इलेवंथ क्लास में हमने करा था, मतलब बहुत आसान पड़ता है और बढ़िया आपको 5 मार्क्स यहाँ मिल रहे हैं। और ये और इसमें कोई फर्क नहीं, केवल एक अकाउंट का फर्क होता है, आपको पता है सबको। तो यहाँ पर ये दोनों आप तैयार कर लेते हो तो 13 नंबर का 13 मार्क्स का आपका तैयारी हो जाता है। यहाँ पर एवरेज 13 मार्क्स इसमें से आ रहा है।
आगे चलते हैं, इसके बाद कंसेप्ट डेप्रिसिएशन की हम बात करेंगे, लगभग हर बार आ रहा है और छह नंबर का वेटेज है। इसके बाद हम चलेंगे नेक्स्ट चैप्टर है हमारा sales on approval is very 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 simple, मतलब बहुत ही आसान है, चार पांच एंट्री का काम है टोटल, आपको पता है सब। तो फोर मार्क्स का वेटेज है, बहुत ही बढ़िया आसान चैप्टर है। Average due date is damn easy chapter, four marks का वेटेज है, हर बार आ रहा है। Account current also very very easy chapter. Account current में क्या एक अकाउंट बना के डेज की कैलकुलेशन करके इंटरेस्ट निकालना है, कुछ भी नहीं होता, बहुत ही सिंपल चैप्टर है। फाइव मार्क्स का वेटेज है, हर बार आपका क्वेश्चन आ रहा है, नौ में से आठ बार आया है। और लास्ट में रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर्स है। देखिए रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर्स में जनरल एंट्रीज होती है, जो जनरली कॉमर्स के स्टूडेंट्स का बढ़िया कमांड होता है, आराम से आप इसमें पूरा स्कोर करते हैं, नौ में से नौ बार आ रहा है, तो यहाँ से आप सात नंबर ले सकते हैं। Total sixty three marks, total sixty three marks है जो कि ए कैटेगरी में फॉल कर रहा है। सिक्सटी थ्री मार्क्स के क्वेश्चंस यहाँ से आने वाले हैं। इसके बाद हम चलते हैं कैटेगरी बी। बी कैटेगरी में एनपीओ की हम बात करेंगे, बारह नंबर का एवरेज है, ट्वेल्व मार्क्स का एवरेज है, आठ बार पूछा गया नौ बार में से, अच्छा चैप्टर है। इसके बाद पार्टनरशिप है, पार्टनरशिप के तो सारा कंटिन्यू पांच यूनिट्स हैं, वो पांचों यूनिट्स हमने यहाँ ले ली है, दो नंबर, एक नंबर, दो नंबर, चार नंबर और पांच नंबर, ठीक है। पार्टनरशिप तो पूरा एक साथ ही पढ़ा जाता है ना कंटिन्यूसली। अच्छा, इसके बाद में यूनिट वन और इसका bills of exchange, bills of exchange देखिए एवरेज चैप्टर है, कोई टफ चैप्टर ऐसा नहीं है, एवरेज सही है, चार नंबर का वेटेज है, हर बार नहीं आ रहा है, ठीक है, नौ में से चार बार आया है। इसके बाद कंसाइनमेंट देखें आप, कंसाइनमेंट जो चैप्टर है वो नाइन आउट ऑफ नाइन है और नौ नंबर का इसका वेटेज है, ठीक है। ये एवरेज जितना मेहनत आपका लगेगा उसके हिसाब से नौ नंबर आपको मिल भी रहे हैं, ठीक है। इसके बाद में इन्वेंट्रीज, इन्वेंट्रीज जो है छह नंबर का इन्वेंट्रीज का आ रहा है और इसमें से सात बार नौ में से सात बार पूछा गया है। तो ये जो चैप्टर है इनमें आपकी मेहनत लगेगी थोड़ी बहुत, लेकिन उसके हिसाब से आपको वेटेज ऑफ मार्क्स भी, दो चैप्टर तैयार करते हैं फिफ्टीन मार्क्स आपके पक्के हैं। तो इस तरीके से ये हमने बी कैटेगरी में डाला, इसका टोटल 45 मार्क्स का है। अब आगे बढ़ते हैं सी कैटेगरी, जिसको आप नहीं भी पढ़ेंगे तो भी आपका पेपर आराम से आप 90 परसेंट मतलब 90 मार्क्स का पेपर आराम से अटेंड करके आ सकते हैं। ये सी कैटेगरी नहीं भी पढ़ेंगे, 90 में से आप 85 ला सकते हैं, और आप पूरा करना चाहें तो पूरा करके 100 में से 100 या 100 में से 98, 99 भी ला सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर कैटेगरी सी में हमने डाला है थ्योरेटिकल फ्रेमवर्क, या यूनिट वन से लेकर पूरा नाइन यूनिट है, इसका वेटेज बहुत कम है और थ्योरी है पूरा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम, चैप्टर टू है जो अकाउंटिंग प्रोसेस, इसमें लेजर है, मतलब जनरल एंट्रीज है, लेजर है, ट्रायल बैलेंस है, सब्सिडरी बुक्स, केस बुक, तो बहुत छोटे छोटे चैप्टर है, ठीक है, लेकिन बहुत ही कम वेटेज है, बहुत सारा इसके लिए पढ़ना होता है, इसलिए इसको सी कैटेगरी में डाल दिया। सेवनटीन मार्क्स का इसका वेटेज है, टोटल वन ट्वेंटी फाइव मार्क्स का पेपर आता है। देखिए अब हम बात करने वाले sure success strategy, sure success कैसे मिलेगी। देखिए श्योर सक्सेस की जहां बात आ जाती है, हम बात ये करने वाले हैं कि जैसे आप देखिए दो तरीके के स्टूडेंट होते हैं। एक स्टूडेंट होते हैं जो पूरा हंड्रेड मार्क्स का तैयारी करते हैं, ठीक है, और बिना बिना कॉन्फिडेंस के करते हैं, तो हंड्रेड मार्क्स का प्रिपरेशन के बाद भी उनके थर्टी थर्टी फाइव मार्क्स ही आ पाते हैं। दूसरे स्टूडेंट होते हैं वो 90 मार्क्स की प्रिपरेशन करते हैं, लेकिन 90 में से वो 85 ले आते हैं या 90 में से 90 ले आते हैं। तो यदि हम स्ट्रेटेजी वाइज बात करें तो पहली प्रायोरिटी तो हम ये रखें कि 100 का प्रिपरेशन करें, 100 में से 100 ले आए, पूरा कॉन्फिडेंट होके जाएं। लेकिन यदि हम उस कैटेगरी मतलब हम वो नहीं कर पा रहे हैं, यदि हमको लग रहा है कि हम पूरा कोर्स अच्छे से नहीं कर पा रहे हैं, तो उस केस में क्या करना चाहिए? तो उस केस में दो ऑप्शन है, या तो हम गिव अप कर दें कि नहीं हमसे नहीं हो रहा, और या हम सेलेक्टिव हो जाएं। तो सेलेक्टिव होना ऑप्शन ज्यादा बेटर है बजाय कि गिव अप करने के लिए। तो हमें सेलेक्टिव होना हो तो हम कैसे सेलेक्टिव हो, तो वही चीज यहाँ पर बताई जा रही है कि आप किस तरीके से सेलेक्टिव हो सकते हैं। आप एबीसी एनालिसिस देख लें, ए कैटेगरी पहले कर लें, बी कैटेगरी के जितने चैप्टर आपसे हो रहे हैं वो कर लें। इसमें सीक्वेंस दिया है उसी सीक्वेंस से करते हुए चले आप, ठीक है। तो बी कैटेगरी के मान लीजिए आपने चैप्टर सारे कर लिए तो आप आराम से 90 प्लस मार्क्स का पेपर अटेंड कर, कर पाएंगे और 90 में से 85 या 88 या 89 या 90 में से 90 मार्क्स आप पूरे में से पूरे ले पाएंगे। तो देखिए श्योर सक्सेस कैसे हम बोलेंगे, श्योर सक्सेस ऐसे बोलेंगे कि जो स्टूडेंट्स ऐसी तैयारी करते हैं कि एक एक चैप्टर को बहुत बढ़िया से तैयार करते हैं। जब फर्स्ट चैप्टर आपने उठाया उसमें कैटेगरी जैसे जैसे हम यहाँ देख लेते हैं, हमने क्या करा, कैटेगरी ए का फर्स्ट चैप्टर उठाया और इसको तैयार किया, ठीक है, और इसमें 16 नंबर का आने वाला है, तो आपने इतना बढ़िया तैयार करा कि आप 16 में से एक भी नहीं कटने देंगे, पूरी तैयारी कर लिया आपने। फिर आपने चैप्टर सेकंड उठाया, फिर पूरा प्रिपरेशन करा, इस तरीके से आप बढ़ते हुए जा रहे हैं। तो ये आपकी सक्सेस की श्योरिटी है कि यदि आप फुल कॉन्फिडेंस के साथ आगे बढ़ रहे हैं, आप कह रहे हैं कि मैं इशू ऑफ शेयर्स वाले में नहीं मार्क्स कटने दूंगा, इसका मतलब 16 में से 16 ही आने हैं। इस तरीके से यदि आप बढ़ते हैं आगे धीरे धीरे और आप 70 तक भी पहुंच गए तो आपको कोई फेल नहीं कर सकता। 70 में से आप 65, 68 या 70 में से 70 ले आएंगे। आप 80 तक पहुंच गए तो 80 ले आएंगे और आप 100 तक पहुंच गए तो आप 100 ले आएंगे या 98, 99 ले आएंगे। तो ये एक तरीका है जिसमें कि आप इस सीक्वेंस से चलते हैं और जितना आप करते हैं उतना 100% कॉन्फिडेंस के साथ करते हैं और पूरे पूरे मार्क्स ला, ला के आप देते हैं। ये बिल्कुल सही स्ट्रेटेजी होती है। इस सीक्वेंस से बढ़े आप और जितना ज्यादा से ज्यादा हो जाए उतना आप करें। ये स्ट्रेटेजी से आप चलेंगे तो आप जितने पर भी पहुंच गए, 70 पे पहुंचे, 80 पर पहुंचे, 90 पर पहुंचे, 90 का यदि आपने तैयारी करा है तो आप मान के चलिए आप इस तरीके से चल रहे हैं कि आप मार्क्स नहीं कटने देंगे। जो चैप्टर आपने तैयार कर लिया उसमें मार्क्स नहीं कटने देंगे। कॉन्फिडेंस के साथ यदि आप आगे बढ़ते जा रहे हैं तो क्या होगा, आपके एग्जाम में यदि आप 90 की प्रिपरेशन करके जा रहे हैं तो 85 से 90 के बीच में मार्क्स आप लेके आ जाएंगे। ये श्योर सक्सेस स्ट्रेटेजी होती है। इस तरीके से हम स्ट्रेटेजी बनाएं, इस सीक्वेंस से पढ़ें और कॉन्फिडेंस के साथ एक एक चैप्टर को करते जाएं और आगे बढ़ते जाएं। हमें वैसा स्टूडेंट नहीं बनना कि कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा है, बस ठीक है हमने कोर्स पूरा कर लिया और एग्जाम देने, वो नहीं करना है। हमें क्या करना है, एक एक चैप्टर पे कॉन्फिडेंस डेवलप करना है, बार बार प्रैक्टिस करके रेडी करना है, उसके बाद नेक्स्ट पे जाना है, ठीक है। उसके लिए सीक्वेंस चाहिए होता है, क्योंकि ज्यादा आसान, जो आसान मतलब easy to tough approach follow करनी होती है, तो इसको इजी टू टफ के सीक्वेंस में ही जमाया हुआ है। आप देखेंगे हमने कंसाइनमेंट इन्वेंट्री कैटेगरी बी में डाला है, लेकिन लास्ट में डाला है। तो सीक्वेंसिंग उस तरीके से की गई है कि आप जितना कर पाए उतना कर ले, ठीक है। कोशिश करें पूरा कर ले, यदि नहीं हो रहा है तो गिव अप ना करें। 80 मार्क्स का करके, 80 मार्क्स की प्रिपरेशन हो गई, 80 मार्क्स का करके एग्जाम दें, बढ़िया है, कॉन्फिडेंस के साथ एग्जाम दें, आपका एग्जाम डेफिनेटली क्लियर हो जाएगा। तो ये हमने देखा आज past exam analysis, ABC analysis और श्योर सक्सेस स्ट्रेटजी। मेरी बेस्ट विशेज है उन स्टूडेंट्स के लिए जो दिसंबर 22 में अपना एग्जाम देने जा रहे हैं। मेरी बेस्ट विशेज है कि उनका एग्जाम इसी अटेम्प्ट में क्लियर हो जाए। Okay, all the best.